प्यार से हैं यादव जी स्वागत है आपका स्वागत है नमस्कार जी नमस्कार बोलिये सर बोले सर यह देखे न मेरा घुटना में सुजन है आपकी उम्र कितनी है फटास बावन बरस और यह सुजन कब से है दद भी होगा यानी हपोरी बात बताई चैज ते इंस सोजन है और कंबर मेर जल्द रहता है कि होनी भी गईन में तो कभी दाएं में और फिर गैस का प्रोगलम है सर ती कि शुजन वरी चार-पान्स सास्ण हाँ झिँ चार-पान्स साल से आप तकलीफ उठा रहे हैं चार-पांच महीने में इसका इलाज होना मुम्किन है लेकिन उसके पहले आप ये समझ लीजे कि आपको क्या चीज़ की इतियात करनी है युनानी दवाओं में इतियात थोड़ी सी जरूरी है एक तो आपके जरूरत के लिए वेस्टन टॉयलेट ये कुरसी वाला शोचाले आपके पास होना ही चाहिए नहीं तो ये बार-बार ठीक होंगे मैं नुसका बताओंगा आप ठीक हो जाएंगा फिर हो जाएगा और ये शोचाले होगा तो फिर वो एक बार ही इलाज करना काफी रहेगा तो वेस्टन टॉयलेट यानि शोचाले होना चाहिए कुरसी वाला और महनत का काम तीन-चार महीने के लिए बंद कर दें वजन बिलकुल नहीं उठाएं देखिए आप गाउवाले लग रहे हैं बहुत महनती होंगे लेकिन इलाज के दौरान वजन नहीं उठाएं महनत नहीं करें ये जरूरी शर्ते हैं और धनिया पीछ लीजे धनिया दो सो गिराम काला गौन भी कहते हैं काला गौन या गौन सया इसका असली मिलना बहुत मुश्किल है आप असली ले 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 हुए और इस को लेने जाते हैं तो दूकांदार क्या बेएवानी करते हैं एलवा दे देते हैं, एलवा नहीं लेना, एक चमकने वाला गौन दे देते हैं, जो चमकता है, वो एलवा होता है, यह जो गौन सिया मैं बता रहा हूं, यानि काला गौन, यह चमकता नहीं है, बड़ी बस सूरत सा काला सा होता है, कड़वा होता है, लेकि इसमें चमक नहीं ह और ये जो काला गॉंद आपने पाउडर बनाया है इसका अधा गिराम इसमें मिलाकर रोजाना दो बार खाना है सुबा नाश्ते के बाद और रात को खाने के बाद पानी से या बगएर चरबी के दूर से आप देखेंगे कि ये 100 गॉंद सिया खतम होते होते आपको तंदृस कर सकता है जी मैं मैं बहुत है जल्दी से प्रशन कर लीजे कि मैं बता हूं मेरे बाल बहुत है इसके बाल जड़ते हैं बहुत हां उम्र कितनी है आपकी 22 अज़र बच्चा देखो ऐसे मैं जब महिलाएं पेगनेंट होती है उसमें अकसर 40% लोगों को डायपटीज या थाइराइड हो जाता है उसमें अगर टेस्क कराया जाए तो उसके साथ में दवा लेनी चाहिए अभी भी थाइराइड का टेस्क करा ले और थाइराइड हो मौरिंगा सफेद एक ग्राम रोजाना एक पानी में यह नारियल पानी में दूद में मिलाकर रोजाना एक बार पिया करें तो आपको फाइदा मुम्कीन है आम चंद्र जी है कुरुशेत्र से स्वागत है आपका जी नमस्कार जी नमस्कार अधाव अधाव जी मैं मेरी उमर बावंद साल आजी हम और मुझे कब जी बहुत रहते हैं कब दिन जारे जी ठीक है अच्छा देखिए सौफ सौट अजवाइन जीरा धनिया सौफ सौट अजवाइन जीरा धनिया देखिए फिर बोला हूँ आप लिख लीजे घर की चीजे सौफ सौट अजवाइन जीरा धनिया ये पांच चीजे आप सो सो गिराम खरीदें और इनको पाउडर बना लें सौफ सौट अजवाइन जीरा धनिया इनको पाउडर बना लें और पौडर बना के रखें, काफी बना लें अब सो सो ग्राम भी लेंगे तो पांच सो ग्राम हो जाएगा अब आप नमक जैतून लें नमक जैतून एक ऐसा नमक है जो जायके में नमकीन नहीं होता जायके में हलका सा कड़वा पन या खारा पन होता है नमक जैतून अब दो चुटकी ये चुटकी कहता हूँ मैंसे दो चुटकी नमक जैतून और ये जो पाउडर आपने बनाया धनिये का और मैथी का इसमें मिलाकर रोजाना आदा घंटा पहले खाने से पहले आप खाया करें दिन में दो बार आप ये अमल करते हैं तो आपको की फाइदा होना मुम्किन है यह मेरे दो तिन सवाल नोट कीजिए बिल्कुल बोलिए एक तो यह पूछना है कि यह जो बताते हैं कि जैतुन का नमक और धनिया का पॉडर क्या हार आजमी को ले लेना चाहिए इससे कोई बिकत तो नहीं आएगी क्योंकि आज कल तो पेट का प्रोब्लम जो है 50% लोगों क दूसरा यह पूछना था कि 25-26 साल का लर्का है उसके आखों में गर्मी में खुजली सी होने लगती है और लाल हो जाता है तो यह मुंडी बुटी जो बताते हैं हकीम जी क्या उनको दे दें हो मुंडी बुटी दूसरा तो यह पूछना था और यह हमारे मिसेज यह ले रह हैं उनको पहले भी बताया था कि उनको जग़ा जग़ा पित निकल आते हैं तो खाने का सोड़ा दे दे їwright दा हूं मैं हैं हैं है तो उसस और आर हो जाता है और एक दो दिन के बादा है और फिर नए दूसरे निकल आते हैं हम ड़ी कमर में कभी गले में कभी पेट में क्ठवा यह कुई और दवा खा रहे हैं, क्या, आपकी मेसेज कोई इंगलीस दवा भी खा रह रहे हैं ? नए इंग्लिस दवा तो बिल्कुल बंद कर रखें सर्थ ठीके ठीके और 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 क्या सवार बैए सवाल तो ये तीन मैंने पूछा है इसी के बारे में पूछाता है कि ये जैतुन का नमक जो है धनिया के पॉर्डर में मिला के जैसे गैस का प्रॉब्लम है या और इल्लीवर है या जो भी दिकता है तो कोई आम आदमी भी ले सकता है इसे हाँ बड़ा अच्छा सवाल किया आपने इसको कोई भी ले सकता है अपनी उम्र के अनुसार बारा साल से बारा साल के ज्यादा के लोग एक एक चमच तक ले सकते हैं दो बार धनिया पॉडर और नमक जैतुन यह पेट के सिस्टम को अच्छा करता है और पेट के सिस्टम में क्या क्या आता है गैस एस अंदगी जदा हो जाती जिसे क्रीटेनाइन कहते है जिसकी वज़े से हमें डायलेसिस करानी पड़ती है हर हफ़े, हफ़े में दो बार तो यह इन रोगों के लिए, और चर्म रोगों के लिए चर्म रोगों में जिनको खुजली दाने वग़रा वग़रा हो जाते हैं या सौराइसिस, एक ऐसा मर्स जिसका कहीं ईलाज मिलना मुझे तो पता नहीं है कैंने हैं लेकिन इससे सुराइसिज भी भगवान अच्छा कर सकता है अच्छा आप अपनी मेसिज को दूसरे दें ये दवा और अगर ज़्यादा में दे रहे हैं तादाद में तो थोड़ी कम कर दें इसकी खुराक आदा गिराम है और इससे भी कम देनी पड़े तो दीजे और एक चुटकी सोड़ा रोजाना दे दिया करिए खाना इनको और उजह हैरत है कोई इंग्लिश दवा ने चल लए तो ये कैसे इनको पित्ती सी उचलती है लेकिन आने वाले वक्त में इसको ठीक होना मुम्किन है तीसरा सवाल है 25-26 साल का एक लड़का है उनका जिनकी आखें लाल रहती है तो इनको इनको एक के दराेन तदाना एक हाफते कि लाये के और पानिपिलाजीय करिए आपके बच्चे के ये तकरीफ ठीक होना मुम्किन है अगले कॉलर है हिमाचल से अनिल जी स्वागत है आपका हालो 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 जी सर सवाल कर लिजे सुनील सुनील ठीक है आप बताईए सवाल करिए मेरे स्वाल है मेरी माज़र है 65 तक एजम की और कमर के निचे दर्द टैक उटनों में दर्द होता है और निचे जो एडियां है पिली है उन में दर्द रहता है ठीक है चाहिए ऐसे सबी रोगईयों के लिए वो रोगई जो मुद्दतों से सालों से दशक से 20 साल से परिशान है उनके लिए भी इनसका बहुत अच्छा है और क्योंकि हर घर में एक ऐसी माता है जैसे आपकी माता है उनके लिए ये गौड गिफ्ट है अगर असली मिल जाए तो गौन सिया जिसको मैं कहता हूँ एक काला गौन जिसे गौन सिया भी कहते है ये असली आ एलवा दे देते हैं धाक का गौन दे देते हैं जो चमकता है शीशे की तरह ये गौन सिया जो है चमकता नहीं है और 15-16 रुपे का एक गिराम मिल जाता है ये एक दिन का खच्छे आपका आदा गिराम सुबह नाश्ते के बाद माताजी को दें और आदा गिराम रात को खान के बाद बगएर चर्बी के दूस से या पानी से और पांच साथ दिन के बाद इससे फाइदा शुरू होता है ये आप शुरू करें सौ ग्राम भी असली मिल गया तो आपकी माताजी का ठीक होना मुम्किन है लेकिन एक हिदायत और सुन दीजे कि दुखिए 65 साल उमर हो पढ़ेगा फिर उसके बाद जरूरत नहीं पढ़नी चाहिए और पहुचा उचा ना लगाएं देखिए हमारी उमर के ये जो औरते होती हैं ये मर्द होते हैं ये जिद्धी बहुत होते हैं काम वाली का काम समझ में नहीं आएगा तो खुद ही कर डालते हैं तो महनता काम सब्सक्राइब कर सकते हैं ये अगर आपको सौ गिराम भी मिल गया तो माता जी को फाइदा होना आपकी मुम्किन है राजस्थान से है सतेंदर जी स्वागत है आपका जी सर आपका सवाल क्या है नमस्कार मैं एक मदर के लिए स्टिया गॉन मुझा था हां तो उसका मैंने पाउड़ तो बना लिया लेकिन उसका लेने का सही तरीका क्या है मेरा परला कोशन यह और दूसरा कोशन यह कि मेरे फादर जो है उनको शुगर है उसके लिए कुछ थे किम से कुछ मिश्के वगरा सुच बता है उनकी उनकी उम्र क्या है उनकी उम्र क्या होता है पच्पन पॉट्टी फिक्टी फाइफ राउंड होगी माम अच्छा देखिए यह इसकी गोली भी बनाई जा सकती है काबली चने के बराबर बड़ा वाला आता है जिसके छोले बनते हैं बटूरे बनते हैं देशी नहीं बड़ा वाला चना इतनी बड़ी बड़ी गोली बना लें किसी भी तरह वो एक एक गोली सुबा और शाम नाचते और खाने के बाद किला है पानी से भी खिला सकते हैं और बगर चर्वी के दूस से भी खिला सकते हैं और ये गौन सिया है इसको इसमें एक भगवान का वर्दान है इसको अगर जिसको भी असली मिल गया तो इसके खतम होने से पहले रोग मुक्त होना मुम्किन है और क्या स्वाल से हैं? शुगर के लिए? शुगर के लिए देखिए बहुत इलाज हैं लेकिन शर्त यह है कि आप अपनी दवा खाते रहें शुगर से वू नोबत नाए जो ख़द और शुगर की दवाएं हमें इतना नुशान देती हैं खिर शुगर न कमजोर होते चले जाते हैं तो शुगर वालों को यह फिक्र करने चाहिए कि सिहत मन sharply गुझार सके शूगर और शूगर की दवाए हमारी बाड़ी को नुकसान दिये बगएर हम सहत की जिन्दगी गुजार रहे हैं तो उसके लिए बहुत सारे नुस्खे हैं दीए एक एक आता है जैतून का सिर्का एक आता है कलोंजी का सिर्का जो भी असली मिले नकली मत लेना दो दो चमच पानी मिलाके दो बार दिन में खाने के बाद पिला दे करें इससे बहुत रहत रहती है और यह सबसे ज़्यादा काम तो यह करता है कि दवाओं को नुकसान नहीं देने देता और फिर हाड को नुकसान नहीं देने देता बन दे यह आप उन्हें दे सकते हैं हमेशा अपनी दवाओं के साथ और एक आता है जामुन का गौन्द, जामुन का गौन्द लोग जानते भी नहीं है कि जामुन का भी गौन्द होता है, आदा आदा गिराम दो बार, यह खाने से आदा गंटा पहले इनको दिया जाए, तो भी इनकी शूगर कंट्रोल रहना मुम्किन है